नमस्कार भाइयों बहनों, मेरे सभी साथी मित्रों और भाइयों बहनों को सबको मेरा हार्दिक नमन और प्रणाम। कल से बेहद दिमाग विचलित है, मन दुखी है, दिल परेशान है। जैसा कि आप लोग सभी देख पा रहे होंगे, कल सुबह छः बजे हमारे देश के एक बहुत सम्मानित पत्रकार श्री Arnab Goswami जी को एक आतंकवादी की तरह उनके निवास से उठा लिया गया। आप लोगों ने देखा ही होगा, बहुत बर्बरता के साथ उनके साथ व्यवहार का किया गया। जहां एक और पूरा देश, पूरे भारत अपना एक पर्व मना रहे थे करवा चौथ का, सभी माताएं बहनें उस पर्व को मना रही थीं। उस समय आपके हमारे Arnab Goswami जी अपना सच बोलने की सज़ा भुगत रहे थे और लड़ रहे थे। रात भी उनको नहीं छोड़ा गया। आज भी मुंबई हाई कोर्ट में उनकी सुनवाई चल रही थी। लेकिन एक बात समझ में नहीं आती, मुझे नहीं आई कि बड़े से बड़े आतंकवादी को छुड़ाने के लिए, अफजल गुरु के लिए, कसाब के लिए रात को हाई कोर्ट खुलवा दिया जाता है, बड़े बड़े वकील रात को जाते हैं। क्यों Arnab Goswami जी के लिए रात को कोर्ट नहीं खुला? क्यों शाम को तीन बजे सुनवाई निश्चित रखी गई और आज भी सुनवाई के बाद उनको, मतलब सुनवाई अभी चल रही है और फिर कल फिर तीन बजे क्यों रखी गई, ताकि दिन समय और आगे बढ़ाया जा सके? ये कानूनी प्रक्रिया है, पता नहीं क्या इसका रीज़न है जो इसको ऐसा रखा गया। तो मेन बात मेरी ये कहने की है, मैं ये कहने आया हूँ कि कल से बहुत मन दुखी है कि जिस तरह से आखिर Arnab Goswami जी की गलती क्या है, उनका कसूर क्या है, क्या उन्होंने जुर्म किया है? यही ना कि सच की आवाज़ उठाई, हिंदुओं के हित की आवाज़ उठाई, राष्ट्र की आवाज़ उठाई, पालघर में साधुओं के हत्याकांड को खोल के उजागर कर दिया।
हिंदू साधुओं की खुलेआम हत्या पुलिस की निगरानी में, पुलिस के सामने, उसको उन्होंने सामने लाया। क्या उनकी ये गलती है? क्या सुशांत सिंह के हत्या के केस को उन्होंने सीबीआई तक लाने में अपना बहुत महत्वपूर्ण रोल निभाया, क्या उनकी ये गलती है? क्या हाथरस कांड की सच्चाई उन्होंने सामने लाई, उजागर की, क्या ये गलती है? क्या एंटोनियो माइनो और राहुल गांधी और प्रियंका और जो भी इस तरह के लोग हैं, उन लोगों का झूठ सामने लाया, क्या ये गलती है? क्या निकिता तोमर, बहन निकिता तोमर जो अभी हरियाणा में उनके साथ लव जिहाद के अंतर्गत उनकी हत्या की गई, उसको उन्होंने मुद्दा बना के उठाया, क्या ये गलती है? कहीं ऐसा तो नहीं कि ये निकिता तोमर वाले केस के अंदर कुछ कांग्रेसी लोगों के परिजन मुख्य अभियुक्त हैं, मुख्य गुनहगार हैं, उनको एक्सपोज किया, बताया कि ये कांग्रेस के पारिवारिक सदस्य हैं, कहीं इस सब की तो सजा नहीं, और कहीं इसकी तो सजा नहीं कि पूरे बॉलीवुड की गंजेड़ी गैंग को इन्होंने उजागर कर दिया, कहीं ये तो सजा नहीं। बेहद दुख हुआ, बेहद अफसोस है कि महाराष्ट्र में मुंबई पुलिस और महाराष्ट्र सरकार ने मिलकर एक चौथा स्तंभ जो देश का कहलाता है मीडिया, उस पर प्रहार घात किया है। इस तरह से तो एक आतंकवादी के साथ भी शायद ये लोग ट्रीट नहीं करते होंगे। उनके नाबालिग बेटे के ऊपर भी फिजिकल असॉल्ट किया गया, Arnab Goswami ji पर भी फिजिकल असॉल्ट किया गया, उनकी पत्नी को भी ज़बरदस्ती धक्का मुक्की की गई। मतलब बिल्कुल भी देखने, देखकर बहुत मन दुखी है और दिल विचलित है कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। अगर आप और हम आवाज़ नहीं उठाएंगे तो आने वाले समय में कोई भी आपके लिए सच की आवाज़ नहीं उठाएगा। नो वन, कोई आवाज़ नहीं उठाएगा। आखिर Arnab Goswami ji की गलती यही है ना कि वो सच की आवाज़ उठाते हैं, सच के लिए बोलते हैं। और आज आजकल की नई जनरेशन में बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं, मैंने भी शेयर किया उनका वीडियोस, उनकी इमेजेस Arnab Goswami ji की, तो कई बच्चों का सर ये है क्या, ये क्या चीज़ है, उनको मालूम ही नहीं हो क्या रहा है। देश में संविधान के साथ इतना बड़ा खिलवाड़ हो रहा है और हमारे और आपके अधिकारों का हनन हो रहा है, हत्या की जा रही है और आप लोग अनजान बने बैठे हैं। अरे हम, आप सोचते हैं हमें क्या मतलब। यही करते करते धीरे धीरे एक समय ऐसा आएगा और जहाँ देश का इतना प्रतिष्ठित और इतना राष्ट्रवादी पत्रकार तक भी सुरक्षित नहीं है, उन्हें उसके घर से उनके इस तरह से ज़बरदस्ती ले गए, ले जाया गया, मारते पीटते, और यहाँ तक कि एक एनकाउंटर स्पेशलिस्ट भी उसमें था। आखिर करना क्या चाहते थे ये लोग? क्या उनका एनकाउंटर करने का मंशा थी? बहुत बेहद दुख है। और अगर आप लोग नहीं जागे, मेरी आप लोगों से सबसे प्रार्थना है, विनती है कि जो भी युवा हैं, जो भी देशभक्त हैं, राष्ट्रवादी हैं, जो सच सुनना चाहते हैं, सच बोलना चाहते हैं, वो सभी अपनी आवाज़ में या अपनी वीडियो बनाकर Arnab Goswami ji के समर्थन में अपनी बात को शेयर करें, वीडियो के द्वारा, ऑडियो के द्वारा। आज मैं ऑडियो के द्वारा इसीलिए आया हूँ कि लोग हमेशा सोचते हैं कि शायद Art की कोई बात करूँगा। आज मैं बेहद व्यथित हूँ, गुस्से में हूँ, इसलिए मैं वीडियो पर नहीं आना चाहता, नहीं आ रहा हूँ। सिर्फ मैं अपनी बात आप लोगों तक पहुँचाना चाह रहा हूँ कि अगर हम लोग नहीं जागे तो वो दिन दूर नहीं जब एक सच बोलने वाले व्यक्ति को कोई भी उठाकर कहीं पर भी पीट देगा, बंद कर देगा, पता भी नहीं चलेगा। जब देखिए इतने बड़े प्रतिष्ठित व्यक्ति को पब्लिकली इतना उठाकर टॉर्चर किया गया, फिजिकल असॉल्ट किया गया, तो हम और आप तो एक आम नागरिक हैं। जहाँ पर भी एक कांग्रेसी सरकार और इन लोगों की सरकार है, तो इनका मकसद क्या है? इनका मकसद सिर्फ यही है कि जो भी सच बोले, जो भी राष्ट्र की बात करे, जो भी धर्म की बात करे, उसको ख़त्म कर दिया जाए, उसकी आवाज़ को दबा दिया जाए। कल मैं इतना व्यथित था जब सब लोग चांद देखकर अपने सुहाग की लंबी आयु की कामना करते हुए व्रत का उपवास खोल रहे थे, उस समय Arnab Goswami ji के परिवार पर क्या बीत रही थी। उस समय Arnab Goswami ji सिविल कोर्ट के अंदर पेशी पर थे कि उनको कब छोड़ा जाए, लेकिन नहीं छोड़ा गया। आज भी हाई कोर्ट ने तीन बजे क्यों सुनवाई की? बड़े-बड़े टेररिस्ट के लिए, आतंकवादियों के लिए रात को बारह बजे, एक बजे कपिल सिब्बल और जाने कौन-कौन से बड़े-बड़े वकीलों ने जाके कोर्ट खुलवाई क्या अरे अफजल गुरु की फांसी को कैंसिल करो।
लेकिन एक देशभक्त, सच्चा राष्ट्रवादी इंसान, पत्रकार, और हाँ देखिए फिर भी पूरे देश के अंदर एक आग जल उठी है उनके समर्थन में, कोई पोस्टर से, कोई मशाल से। ऐसा मैं पहली बार देख रहा हूं कि किसी पत्रकार के समर्थन में इतने लोग, इतने लोग पर एक पत्रकार के समर्थन पे सड़कों पर इकट्ठे हो रहे हैं, अपनी आवाज़ उठा रहे हैं। तो मैं जो भी मेरे को सुनने वाले लोग हैं, जो भी कोई सुन रहा है, उनसे मैं विनती करता हूँ, प्रार्थना करता हूँ कि आप लोग भी Arnab Goswami के साथ आवाज़ से आवाज़ मिलाएं। आखिर सच की हमेशा जीत होती है, लेकिन सच के साथ खड़े होना भी बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि एक पत्रकार वो बड़े-बड़े लोगों से, इन गुंडों से, महाराष्ट्र सरकार से, मुंबई पुलिस से, कमिश्नर से, और यहाँ तक कि बड़े-बड़े गैंग से, सऊदी अरब के बड़े-बड़े गैंग से, बॉलीवुड के गैंग से, जितने भी ये हमारे धर्म को, हमारे इसको भ्रष्ट करने पर तुले हुए हैं, उन सबसे वो टक्कर ले रहे हैं। कहीं ऐसा ना हो कि उनको ऐसा लगने लगे कि मैं वो अकेले रह गए। मैं पूरी तरह से Arnab Goswami के साथ हूँ, क्योंकि Arnab Goswami आपकी और हमारी सच की आवाज़ है। आप और हमारे बीच से उठे एक साधारण, एक साधारण परिवार का एक बच्चा सुशांत सिंह, जो बॉलीवुड में जाकर इतना नाम कमाया, उनकी हत्या कर दी गई। कोई भी उनके ऊपर इतनी आवाज़, सब सुसाइड सुसाइड करें, लेकिन Arnab Goswami ने इस केस को यहाँ तक लाए कि सीबीआई की जांच तक पहुंचे। बहुत सारे ड्रग्स, गंजेड़ी और ये बॉलीवुड गैंग, इनको एक्सपोज किया। और इसी बात के चलते मैंने आप लोगों से ये है कि आप Arnab Goswami के लिए प्रार्थना करें, उनके लिए अप, एक मिनट का ही वीडियो डालें, एक मिनट का वीडियो, ऑडियो कुछ भी डालें, शेयर करें, ताकि इन लोगों को पता चले कि सच के साथ हम कितने लोग हैं। जनरल बख्शी देखिए, कितनी बड़ी उम्र के होने के बाद भी वो Arnab Goswami के लिए सड़क पर उतर कर आए हुए हैं। बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ हैं, इतने पहली बार ऐसा हो रहा है। और जो हमारे युवा हैं, मैं दो चार युवाओं से मैंने बातें की, बहुत अफसोस हुआ, वो लोग पहचाने नहीं कि आखिर हुआ क्या। मैंने वीडियो शेयर की, नहीं जानते कि क्या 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 हुआ सर, ये कौन है Arnab Goswami. और जब पूछो तो बहुत से लोग कहते हैं हम तो न्यूज़ ही नहीं देखते। तो जागरूक बनिए, न्यूज़ भी देखिए, और इन बॉलीवुड वालों की फिल्में देखकर कुछ हासिल नहीं होगा। और अभी एक दो दिन पहले का मैं एक और करंट आपको एक ताज़ा किस्सा बताता हूँ कि हमारे बॉलीवुड के नायक, हीरो और खिलाड़ी अक्षय कुमार। पहले तो लक्ष्मी जी का दिवाली के समय अपमान किया गया, लक्ष्मी बॉम्ब के नाम से फिल्म का नाम रखा गया, उस पर आवाज़ें उठी तो बॉम्ब हटाया, सिर्फ लक्ष्मी बचा। लेकिन अब उन्होंने एक और वीडियो शेयर की है बनाकर। वो कहते हैं कि पहले मैं मंदिर जाता था, माता वैष्णो देवी जाता था, तो दो तीन लाख रुपए साल में खर्च हो जाते थे आने जाने में उनके। भाई ठीक है, उनके स्तर के हिसाब से जितने वो बड़े हैं तो सिक्योरिटी और उनके जो पूरे खर्चे होते थे तो वो दो तीन लाख खर्च हो जाते। तो उन्होंने फिर कहा कि मैंने अब ये सोचा है कि मन के अंदर ही मंदिर है, क्यों मैं वैष्णो देवी जाऊं, क्यों ये जाऊं, तो क्यों ना वो पैसे मैं किसी गरीब को दे दूं। बहुत अच्छी बात है, गरीब की मदद कीजिए, करना भी चाहिए। लेकिन उस कीमत पर आप ये दुष्प्रचार क्यों कर रहे हैं, अपने हिंदू धर्म के ही पीछे क्यों पड़े हैं, जो हिंदुओं की आस्थाओं के पीछे पड़े हैं। अब उनसे ही प्रेरित होकर मैं भी एक बात आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। हम लोग भी जब सिनेमा देखने जाते हैं तो परिवार के दो तीन लोग तो जाते ही हैं, और जब जाते हैं तो कम से कम दो सौ तीन सौ रुपये से कम टिकट नहीं होता लगभग कम से कम। और उसमें कोल्ड ड्रिंक, पॉपकॉर्न, मतलब पाँच रुपये का पॉपकॉर्न वहाँ सौ रुपये का भी बिकता है। बहुत सारा बिजनेस इतना फिल्मों से करते हैं, मतलब एक मूवी के अंदर कम से कम दो तीन हज़ार रुपये खर्च हो जाते हैं। तो क्यों ना वो मूवी में जो दो तीन हज़ार रुपये खर्च हो रहे हैं, अभी सर्दियाँ भी आ रही हैं, सभी भाइयों बह, भाइयों बहनों से मेरा ये हाथ जोड़कर प्रार्थना है कि अगर आप फिल्म देखने जाने का सोच रहे हैं तो सोचिए उस दो तीन हज़ार रुपये से आप किसी गरीब की मदद कर सकते हैं, किसी गरीब को कंबल दे सकते हैं, किसी गरीब को दो समय की रोटी दे सकते हैं। तो अक्षय कुमार जी, आपने बहुत अच्छा हम लोगों को आंखें खोली कि लेकिन हम मंदिर तो जाएंगे, हमारी आस्था का प्रतीक है। क्योंकि इसी तरह से आप लोगों ने, आप जैसे लोगों ने हिंदुओं को भ्रमित कर करके कि कोई भगवान नहीं होता, कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता। धीरे धीरे हम सब लोगों को पूरे विश्व में सनातन धर्म था, आज चंद देशों में बचे हैं, सिर्फ हिंदुस्तान में नहीं तो अफगानिस्तान भी हिंदुओं का था।
और धीरे धीरे इस तरह से इनका एक मोटो है कि मुस्लिम धर्म का ही प्रचार करें। खान कंपनी, खान गैंग, जितने भी सलमान खान, शाहरुख खान, आमिर खान, आज कहाँ हैं ये लोग? आमिर खान क्यों इंटॉलरेंस नहीं हुए आज, जब आपके मुंबई जैसे शहर में इतनी दुर्व्यवहार करते हुए दुर मतलब बुरी तरह से एक सम्मानित व्यक्ति को, पत्रकार को मारते हुए ले गई है मुंबई पुलिस। और मुनव्वर राणा जी आज कहाँ गए आपका अवार्ड वापसी गैंग? आज क्यों नहीं वापसी करते आप? और अभी दो दिन पहले आपका वीडियो सुना था कि फ्रांस में कोई कार्टून बना जिसके ऊपर आपने कहा कि हम तो कत्लेआम कर देंगे, मार देंगे, उसको गर्दन काट देंगे, मैं तो गोली मार दूंगा उस ऐसे व्यक्ति को, मार देना चाहिए, आपका ये बयान था। अरे आप लोग कितने समय से कितने समय से जब पीके जैसी पिक्चर बनी थी तब क्यों तुम्हारे मुंह में दही जम गया था, फेविकॉल जम गया था या सीमेंट जम गया था मुनव्वर राणा? क्योंकि आखिर हो तो तुम औकात के गंदे ही वो ही हो जिसको लोग कहते हैं। खैर मैं अपनी जुबान गंदी नहीं करना चाहता, आप जाहिल हो, सुअर हो, कमीन हो। क्यों नहीं आपने पीके फिल्म के लिए कहा कि हिंदू किसी धर्म की भावनाओं को ठेस पहुंचाई जा रही है? क्यों आमिर खान ने ऐसी फिल्म बनाई? क्यों देवी हिंदू धर्म के, अगर आप इतने ही हो तो लक्ष्मी बॉम्ब की जगह आयशा बॉम्ब के नाम से पिक्चर क्यों नहीं बनाते आप लोग? कुछ और भी तो नाम रख सकते हैं, क्रिश्चियंस के ऊपर नाम रख लीजिए, क्योंकि नहीं वो लोग आपको जिंदा नहीं छोड़ेंगे, फतवा निकाल देंगे। और ये मैं अपने सभी भाइयों बहनों से ये बताना चाहता हूं कि आखिर आज बॉलीवुड में या कोई भी लोग हिंदू धर्म के खिलाफ ऐसा कर पा रहा है तो हम लोगों की कमी की वजह से, क्योंकि हम लोग जैसे जैसे एजुकेट होते जा रहे हैं, एजुकेशन के साथ साथ हम लोग डरपोक या नपुंसक होते जा रहे हैं। आपने देखा होगा जितना जो आदमी लिटरेचर लिटरेट है, पढ़ा लिखा है, वो ज़्यादा नपुंसक होता जा रहा है। वो कहता है अरे हमें इन बातों से क्या लेना, आप किसी के सामने जय श्री राम कर दीजिए, राम राम कर दीजिए, लोग आपको कहेंगे तुम तो अंधभक्त हो, मोदी भक्त हो, तुम तो कम्युनल हो।
तो हिंदू अपने आप को हिंदू कहने में ही शर्माता है। अगर यही हाल रहा तो वो दिन दूर नहीं जब आप लोगों के सर पे एक जालीदार टोपी होगी या आप किसी चर्च में प्रेयर करते हुए पाए जाएंगे, क्योंकि मिशनरीज ने भी ये अपना मिशन बनाया हुआ है, क्रिश्चियंस ने भी, कि जितने क्रिश्चियंस बनाए जाएं, मुस्लिम्स का भी है कि जितने मुस्लिम बनाए जाएं, और हिंदू आपस में ही करता रहेगा, मैं अपनी कास्ट के पीछे लड़ता रहूँगा, मैं हिंदू नहीं हूँ। कोई कहता है कि हमारे साथ अत्याचार हुआ, ये हुआ। मैं पूछता हूँ कि भारत के सबसे प्रसिद्ध मंदिर का नाम क्या है, बताएं। जितने भी भारत के सबसे बड़े प्रसिद्ध मंदिर हैं, फेमस मंदिर हैं, वहां पर आपको जाने से कौन रोकता है? माता वैष्णो देवी का मंदिर, अमरनाथ जी की यात्रा, बद्रीनाथ जी की यात्रा, केदारनाथ जी की यात्रा, क्या वहां पर किसी से भी, एक भी व्यक्ति से आपका जाति प्रमाण पत्र मांगा है किसी ने? किसी ने देखी है कि आप किस जाति के व्यक्ति हैं? तो फिर क्यों ये इल्जाम आज अपने ऊपर लगाते फिरते हैं कि हमारे साथ जाति वाली भेदभाव किया जाता है? हर व्यक्ति हर जगह धार्मिक जगहों पर सार्वजनिक रूप से पूजा पाठ करता है। तो भाइयों बहनों जागो। Arnab Goswami एक आज की आवाज़ बन के उभरे हैं, सच की आवाज़ बनकर उभरे हैं। अगर आज हम लोग उनके साथ नहीं आए तो दूसरा कोई आपके साथ खड़ा होने को तैयार नहीं होगा। मैं भी बकबक करता हूँ, बातें करता हूँ, और लोग भी बहुत करते हैं। अगर आप लोग नहीं जागे तो धीरे धीरे एक एक करके सबकी आवाज़ दबा दी जाएंगी और आगे कोई आप लोगों के लिए, अपने धर्म के लिए नहीं बोलेगा। इसलिए हम लोगों को जागरूक होना बेहद ज़रूरी है। जागिए और राष्ट्र के लिए जागिए, अपने लिए जागिए। Arnab Goswami आज नहीं तो कल वापस आ ही जाएंगे, लेकिन हम लोगों को अपना कल बचाना है, अपना अस्तित्व जिंदा रखना है, तो हमें जागना होगा। और मेरी पुनः आप लोगों से विनती है कि Arnab Goswami ji के समर्थन में एक मिनट का, दो मिनट का वीडियो, ऑडियो या जो भी आप इमेज भी शेयर करें, क्योंकि केंद्र सरकार के अधिकार में भी वो चीज़ तब आती है जब व्यापक रूप से उनके किसी के भी खिलाफ कोई शिकायत आए, तब केंद्र सरकार एक्शन लेगी। तो चलिए भाइयों बहनों, मैं आज अपनी बात को यहीं समाप्त करता हूं, क्योंकि बहुत ज़्यादा बात करने का मन नहीं है। और बस पल पल, और ऐसे में मीडिया कर्मियों से भी जो आज तक भी उनके बारे में नहीं बोल रहे हैं। जी टीवी वालों ने कल से कुछ बोला उनके लिए तो अच्छा लगा, क्योंकि आज अगर हम ये सोच लेते कि मेरे साथ नहीं हो रहा है उसके साथ हो रहा है, तो आप यकीन मानिए कि कल वो आपके साथ भी हो सकता है। तो आज की बात को मैं यहीं विराम करता हूँ और आप सब लोगों को आने वाले उज्जवल भविष्य की शुभकामनाएं देता हूँ, क्योंकि आप जागेंगे नहीं तो कुछ नहीं मालूम है। आज Arnab Goswami है, कल आप हो, हम हो, कौन हो। इसलिए यूनाइट रहिए, एक रहिए, एकत्र होकर आवाज़ उठाइए। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम, शुभ रात्रि।